nidhi RJ ki rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेके आए हैं चिवड़ा की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी और आप देख सकते हैं कितना क्रिस्पी और क्रंची बना है। आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कढ़ाई ली है और यहाँ मैंने बारीक वाला चिवड़ा लिया है। मेरे यहाँ इसको नॉर्मल चूरा बोलते हैं, आपके यहाँ जो भी चिवड़ा भी बोला जाता है। अब हम इसको रोस्ट करेंगे। मैंने यहाँ बारीक वाला लिया है। चिवड़ा के लिए ये ज़्यादा परफेक्ट रहता है और इसकी बहुत ही टेस्टी नमकीन बनती है और इस त्यौहार में नमकीन ज़रूर बनाएं क्योंकि मौसम के हिसाब से ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। इसको आप गैस को चाहे तो आप हाई करके भी इसको रोस्ट कर सकते हैं। बस आप ध्यान रखें कि इसको बराबर मिक्स करते रहें ताकि ये चिवड़ा जले नहीं। और ये देखिए ये हमारा चिवड़ा अच्छे से रोस्ट हो गया है। मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छे से मैश हो रहा है, यानी कि हमारा चिवड़ा परफेक्ट फ्राई हो चुका है। इसके बाद हमने सेम वही कढ़ाई में यहाँ थोड़े से मखाने लिए हैं, इनको भी रोस्ट कर लेंगे सेम उसी प्रोसेस से। और ये तीन चार मिनट नहीं लगते और आराम से बहुत जल्दी ये रोस्ट हो जाते हैं, बढ़िया क्रिस्पी हो जाते हैं। मखाने हमारे रोस्ट हो चुके हैं, इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है। इसके बाद हम यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे और इनको भी फ्राई करेंगे। यहाँ मैंने काजू ली है, छः सात बादाम ली है और इनको भी हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ मैंने नारियल, सूखा नारियल को बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया था, इसको भी रोस्ट कर लेंगे, हल्का सा फ्राई करेंगे थोड़ा कलर आने तक। ये देखिए हमारा नारियल और ये अच्छी तरह से रोस्ट हो गए हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इनको हमने निकाल लिया है। सेम उसी कढ़ाई में हम पीनट को भी फ्राई करेंगे, यानी कि कच्ची मूंगफली को भी इसी में फ्राई करेंगे। और ये देखिए मूंगफली हमारी अच्छे से चटकने लगी है बढ़िया तरह से, और मूंगफली भी हमारी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। ये देखिए सारी मूंगफली अच्छे से चिटक चुकी है। अब हम इनको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने सारी मूंगफली निकाल ली है। अब सेम उसी कढ़ाई में अब मसाले ऐड करेंगे। यहाँ मैंने एक टेबलस्पून ज़ीरा ऐड किया है। इसके बाद हींग ऐड करेंगे। यहाँ मैंने हींग भी ऐड कर दिया है। इसके बाद हल्दी ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अगर आपके बच्चे या आप लाल मिर्च पाउडर नहीं खाते तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ मैं नमक ऐड कर रही हूँ।
नमक के बाद थोड़ा सा अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और बिल्कुल आधा से आधा टेबल स्पून गरम मसाला भी थोड़ा सा ऐड करेंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें मैंने मखाने ऐड कर दिए हैं और मैं यहाँ पे करी पत्ता ऐड करना भूल गई थी, सो मैं करी पत्ता बाद में ऐड कर रही हूँ। आप करी पत्ता पहले भी ऐड कर दें ताकि करी पत्ता हमारे अच्छे से रोस्ट हो जाए। और ये देखिए, अब इसके बाद जो भी हमने ड्राई फ्रूट्स नट्स फ्राई किए थे उनको भी इसी में ऐड कर देंगे। और हाँ, मैंने थोड़ी सी किशमिश को भी फ्राई किया था, वो पार्ट हमसे छूट गया था। और सारी चीज़ें हमारी फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसको चिवड़े को बड़े बर्तन में निकाल लिया था और इन सारे मसालों को और सारी जो भी हमने चीज़ें फ्राई की थी उन सभी को इसी चिवड़े में ऐड कर देंगे। अब इसको हल्के हाथों से इसको मिक्स करना है ताकि जो हमारे ये मसाले हैं इस चिवड़े में अच्छी तरह से कोड हो जाए, अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। मैंने यहाँ देगी मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है, तभी मेरे चिवड़े में हल्का सा थोड़ा सा कम कलर आया है और क्योंकि मसाले में अच्छी तरह से कोड हो गया है और खाने में बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है, बहुत ही लाजवाब बनता है। एक बार मेरी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये देखिए हमारा चिवड़ा कितनी अच्छी तरह से बनकर रेडी हो गया है। और ये देखिए, आप इसको चाय के साथ जब भी कोई मेहमान आए उनको भी ये आप सर्व कर सकते हैं। और देखिए कितना परफेक्ट बना है, ये देख सकते हैं आप। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.